प्रिंड्स आज हम लोग मोशन आफ टू कनेक्टेड बॉडिज में एट्वुड मशीन पार्ट 3 का डिसकुशन करने जा रहे हैं इससे पहले हम लोग ने दो एट्वुड मशीन अल्रेडी डिसकस करी हैं अगर आपने अभी तक उनको नहीं देखा है तो मैं चाहूंगा कि आ आप दोनों एट्वुड मशीन पार्ट 1 और पार्ट 2 देख लें उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है अभी तक वो जो दोनों एट्वुड मशीन थी उसमें पहली एट्वुड मशीन में दोनों ब्लॉक्स वर्टिकल मोशन करते थे दूसरे वाले एक ब्लॉक M2 वर्टिकल मोशन करेगा लेकिन जो M1 है वो इंकलाइन के उपर रखे होने की वज़े से वो कुछ एंगल पर मोशन करेगा तो अब ना ये ब्लॉक होरिजॉंटल रह गया ना वर्टिकल रह गया बलकि ये कुछ एंगल बनाकर इस वेज के उपर इस इंकलाइ होने के बाद मोशन परफॉर्म करेंगे इस तरह की प्रॉब्लम्स न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन में ज्यादा तर जानी जाती ही मोशन ऑफ टू कनेक्टेड वोडी के नाम से यहां पर हम लोग को फिर से वही टास्क करना है फोर्स माख करनी है फ्री बॉडी डाइग्रा से जो व्यज है यानि जो सर्फिस है वो फ्रिक्शनलेस सर्फिस है जो पुली है वो भी मास्टेडिस और फिक्शनलेस है ठीज़िश पुली और जो इस ट्रिंग जिस से यह म्-2 था इश हो पर इस पर लगने वाली फ्रोस को Да आीश कर था और उसके लिए जो हम लोगों ने पहले भी एक बार discussion किया था मैं फिर से वो slide ये आपके सामने रख देता हूं कि किस तरह से हमनों free body diagram बनाते तो उसके क्या-क्या step से सबसे पहला step जो था वो external forces को mark करने से start होता था जिसमें कौन-कौन से external forces आपके level पर फिलहाल external forces gravitational pull of the earth है reactionary forces reactionary forces अभी picture में आती जब दो surfaces एक दूसरे से contact में होंगे और एक दूसरे को press upon करेंगे इसके अलावा भी कुछ और forces भी लगती है जैसे spring अगर connected तो spring के बीच में लगने वाली elastic forces मैंने यहां लिखा नहीं है मैंने जगे छोड़ रखी है और आगे चलके एक और force आप पढ़ेंगे जिनका नाम है pseudo forces तो जैसे हम लोग उस तरह की problems को deal करेंगे तब मैं उन सारे forces के बारे में details से आप से बात करूँगा फिलाल हम लोग step 1 की तरह बढ़ते हैं जहां पर मुझे body के उपर लगने वाले forces को mark करना है और सबसे पहला force जो किसी body के उपर act करता है वो है अर्थ का gravitational pull तो अर्थ का gravitational pull किसी भी body के उपर vertically downward act करता है उसके geometrical center से तो यह मैंने M2 के उपर अर्थ का gravitational force FG के नाम से mark कर दिया है M2G और इसका direction क्या है vertically downwards ठीक इसी तरह से यह जो M1 body रखी हुई इसके उपर भी earth का gravitational pull act करेगा वो जो gravitational pull है वो भी vertically downward act करेगा उसको मैं F-G से लिख देता हूँ और इसकी value हो जाएगी M1G अब ध्यान दीजे कि यह वाली body M2 वो एक string set है string के वज़े से लगने वाला force हमेश object को pull करती है तो अगर यह object यहां से बंधा हुआ है और string से मुझे कीचना है तो मैं जब भी string से कीचूंगा किसी भी object को तो tension जो आएगी वो उपर की तरफ आएगी तो यह आपका tensile force यानि tension है इसी तरह से M1 के उपर भी यह यहां से बंधा हुआ और M1 भी एक string से बंधा हुआ, string की वज़े से लगने वाला force फिर से tensile force होगा और इस force का direction भी pulling होने की वज़े से string के along act करते हुए यह tensile force T लग जाएगा string क्योंकि massless है, inextensible है तो जो कुछ भी force इसके एक end पे लगा है या इसने एक end पे लगा है वो same amount of force दूसरे end पर भी transfer हो जाता तो इसलिए इधर भी T है और इधर भी T है, आगे चलके आपको हो सकता है massless strings ना मिले, उस condition में force completely transfer नहीं होगा, force के magnitude में changes आएंगे और इस तरह की problem, further जाके हम लोग आगे उसको और analyze करेंगे, study करेंगे, अब ध्यान से देखे हमने gravitational force mark कर दिया, हमने tensile force mark कर दिया, body ideal system में थी, इसलिए friction नहीं मौझूद था, इसलिए frictional forces absent है, हमने mark नहीं किये, अब क्या कोई दो surfaces एक दूसरे साथ contact में है, क्या कोई एक surface दूसरे surface को press करता है, M2 देखे, किसी भी surface के साथ contact में नहीं है, इसलिए इसके बीच में किसी भी तरह का reactionary force या reactionary बल नहीं लगेगा, लेकिन M1 जो है, वो एक surface के साथ contact में रखा हुआ है, ये इसका contact surface है, और reactionary force हमेशा contact surface के perpendicularly act करता है, तो यहाँ पर जो reactionary force है, ये contact surface के perpendicularly normally act करेगा, और ये मैंने यहाँ पर reactionary force R को mark कर दिया, इसके अलावा यहाँ पर कोई चौथा force act नहीं कर रहा है, एक बार हम लोग उने forces mark कर ली है, तो इसके बाद next step बनता है, मुझे step 2 कहता है कि direction of motion को mark करना है, उसके साथ direction of acceleration जो bodies की हो सकती, उसको mark करना है, अब आप जानते हैं कि यहाँ पर M2 heavier है, तो definitely वो नीचे की तरफ जाना चाहेगा, चूंकि ये direction of motion होगा, तो उसी direction में a body accelerate भी करेगी, अगर M2 नीचे जाएगा, तो ये इस block M1 को उपर की तरफ खींचेगा, along the incline, तो इसका acceleration इस direction में हो जाएगा, तो ये था हमारा step number 2 कि mark the direction of motion of the body and direction of acceleration on the bodies, अब थर्ड काम क्या करते हैं, थर्ड step क्या है, कि draw the reference frame, दोस्तों यहाँ पर step 3 बड़ा important is question के लिए, इस लिए step 3 को जड़ ध्यान से समझेगा, draw the reference frame considering the motion of the body, तो मुझे अब reference frame draw करना है, considering the motion of the body, तो reference frame हमेशा direction of motion of the body के along draw करते हैं, तो अब देख सकते हैं, जैसे कि यह हमारी M2 body हो नीचे की तरफ जाएगी, तो हमारे reference frame का एक axis नीचे की तरफ होगा, और दूसरा reference frame का axis के perpendicular होगा, एक axis को मैं x और दूसरे axis को मैं y से denote कर देता हूँ, यहाँ पर जब आप देखेंगे M1 के लिए, तो हमारा M1 जो है, वो wedge के along जा रहा है, wedge के parallel चल रहा है, तो जब मैं इसका reference frame बनाऊंगा, तो चुकि motion जो along the wedge है, तो एक axis हमारी along the wedge जाएगी, और दूसरी axis हमारी perpendicular to the wedge जाएगी, तो यह हमारा x axis हो गया, और once I have marked the reference frame, or I have drawn the reference frame, what is the next step to be done, अब मुझे दूसरा step क्या लेना है, मैंने एकर reference frame mark कर दिया है, तो इसके बाद, उस पर मैं सारे forces को mark करूँगा, direction of acceleration को mark करूँगा, और मैं body को as a point particle मान के, उसके center पे, sorry, उसके origin पे रख दूँगा, तो let us do that, तो let us draw the free body diagram for M2, अब आप देख सकते हैं, मैंने reference frame बनाना, तो इसमें y axis vertical ही है, और x axis horizontal है, मेरे लिए काम बढ़ा आसान हो गया है, यहाँ पर चुकि y axis vertical, x axis horizontal है, यह आगई हमारी body as a point particle है, अब पहला force जो लगा, वो vertically downward लग रहा है, M2g, यह मैंने mark कर दिया है, पहला force body से M2g, और body के उपर दूसरा force जो लग रहा है, tension force, वो उपर की तरफ लग रहा है, जिसको मैंने T-set indicate कर रहा है, और body का acceleration downward उसको मैंने A से लिख दिया है, अब चलते हैं हम लोग free body बनाने के लिए M1 के लिए, अब M1 के case में reference frame horizontal वर्टिकल नहीं रह जाता है, अगर मैं थोड़ा सा liberty लेकर इस figure के उपर ही मैं reference frame बनाता हूँ, तो आप देख सकते हो, ये वाली line हमारी in fact Y axis है, जो dotted से मैंने draw करी है, मैं red color से इसको draw कर देता हूँ, जासा आप ध्यान दीजेगा, ये वाली line जो है, ये हमारी Y axis है, और ये वाली line जो है, जो wedge के ठीक parallel चल रही है, वो हमारी इस question के लिए X axis है, तो ये X axis है हो गई और ये वाली हमारी Y axis हो गई, जो कि reference frame हमेशा direction of motion के along ही बनाया जाता है, ये ही इस question की uniqueness है, अब अगर आप देखेंगे कि इस reference frame में M1 G Y axis से कुछ angle बनाता है, जोनोंने मेरा vector का series देखा हुआ है, तो उनको माल long lie नहीं करता था, तो हम लोग इस तरह के vector को naughty vector कहते थे, थोड़ी सी mathematics लगाते है, ये angle theta है, ये angle 90 degree है, तो ये angle बचा हुआ, 90 minus theta हो जाता है, geometry से, और F dash G जो है, अब उसका जो Y axis से angle बनेगा, वो कितना बन जाता है, theta बन जाता है, reactionary force Y axis के along है, तेंशन T X axis के along है, मैं इस पूरे reference frame को सीधे उठा कर यहाँ पर transfer कर देता हूँ, और FBD बना देता हूँ, M1 के लिए, मैं तेढ़ा करके reference frame नहीं ला रहा हूँ, मैं उसको सीधा कर लेता हूँ, अगर आप चाहते हैं, तो उसको तेढ़ा भी रख सकते हैं, ये choice हो सकती है, अपनी-अपनी, मैं इधान दिया हो, तो F-G इस reference frame से कुछ angle बना रहा था, और जो Y-axis से angle हम लोगों ने calculate किया था, वो angle कितना था, theta था, tensile force X-axis के long लग रहा था, मैंने वो mark कर दिया, ये tensile force है, और ये red pen से mark कर देता हूँ, ताकि आपको दिखता रहा है, ये tensile है, और reactionary force, ये मैंने Y-axis के long mark कर दिया, green से, I hope कि colors visible हो आपको, और इसके बाद, जो gravitational pull था, जिसको मैंने M1G कहा था, वो एक naughty vector था, naughty vector क्यों कि, वो Y-axis से कुछ angle बना कर रखा हुआ है, तो जब भी हमें naughty vectors मिलते हैं, तो हम naughty vectors को directly नहीं handle करते हैं, उनको resolve कर लेते हैं, तो मैं M1G को resolve करूँगा, तो M1G का एक component, जिससे angle बनता, उसके along हमेशा cos component आता, तो यह M1G cos theta हो जाता है, और इधर की तरफ जो component आ जाएगा, वो M1G sin theta हो जाता है, तो जैसे ही मैंने M1G को resolve किया, तो इस vector का, यानि gravitational force का role खतम हो जाता है, अब step number 3 मेरे पास complete हो गया, तो step 4 क्या कहता है, जो आए उसको जल्दी से देख लेते हैं, यह कहता है कि frame the equation of motion along both the axes, that is x-axis and y-axis and solve them simultaneously, तो अब हम लोग इस question में in equation of motion को बनाते हैं और फिर इसको solve करते हैं simultaneously, चलिए देखिए, यहाँ पर x-axis में कोई भी force नहीं लग रही है, इसलिए x-axis में कोई भी equation of motion नहीं आएगी, मैं y-axis के along चलता हूँ और y-axis में देखता हूँ कि body का motion नीचे की तरफ है, अब body का motion नीचे की तरफ है, तो यह indicate करता है कि m2g must be greater, तो अब आपको मालू में newton का second law कहता था, net force is equals to mass times acceleration, तो net force जो इस case में लगेगी, m2g नीचे की तरफ लग रही है, tension t उपर की तरफ लग रही है, तो m2g minus tension t is equals to m2a, यह newton's का second law of motion है, जायतर लोगों को यह newton's का second law of motion पता ही होगा, फिर भी मैंने यहाँ पर लिख दिया है आपकी याददाश्ट के लिए, अब आगे देखिए, यहाँ पर इस case में आप देखेंगे कि y-axis के उपर, दो forces है, r उपर की तरफ लग रहा है, और m1g cos theta नीचे की तरफ लग रहा है, तो r minus m1g cos theta, और इस body में acceleration कि दर की तरफ हो रहा था, right side पे हो रहा था, तो यह acceleration का direction है, y-axis के along कोई भी acceleration नहीं है, तो इसलिए मैंने mass m1 into 0, या simply r is equals to m1g cos theta लिख दिया, अब ज़्याद ध्यान दीजेगा, x-axis के along दो forces लग रही है, body चूंकि right side चल रही है, तो definitely tension t must be greater than m1g sin theta, इसलिए x-axis के जब मैं equation frame कर रहा हूँ, तो tension t minus m1g sin theta is equals to m1a, तो यह equation आपकी x-axis के along आ जाती है, और यह वाली y-axis के along आ जाती है, reactionary forces का role जब कभी भी friction involved होंगे तब आएगा, या pseudo forces वगरा involved होंगे तब आएगा, तो फिलहाल reactionary forces का अभी फिलहाल कोई role नहीं, तो आप हमारे पास दो equation of motion आ गहीं, पहली equation of motion यह है, और दूसरी equation of motion यह है, मैं इन दोनों की मदद से t और a के लिए equation को solve करता हूँ, दोनों equation को मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ताकि वह आप देख सकें, screen cut रही है, तो पहली equation of motion थी, t-m1g sin theta is equal to m1a, और दूसरी equation of motion थी, वो थी m2g-t is equal to m2a, अब अगर आप ध्यान देख से देखें, तो दोनों equation को मैं add कर सकता हूँ, directly, simultaneously, तो यह हो गया, add कर रहा हूँ, तो यह t-t cancel हो गया, अब बचा क्या, m2g-m1g sin theta is equal to m1 plus m2 times of a, therefore, acceleration का expression आगया, g m2-m1 sin theta upon m1 plus m2 meter per second square, तो यह आपके पास acceleration का expression आगया, अब दूसरा काम क्या करना है, मुझे tension find करना, मेरे हिसाब से tension को find करने के लिए एक बार फिर से हमनों simultaneous equation के मदद लेंगे, उपर वाली equation को m2 से multiply करेंगे, acceleration को मुझे remove करना है, तो उपर वाली equation को मैं हम m2 से multiply कर रहे हैं, मैं फिर से equation लिख देंगे, t-m1g sin theta is equals to m1a, और दूसरी equation जो थी हमारे पास, वो थी m2g minus t is equals to m2a, अलग-अलग किताबों में अलग-अलग approach दे रखा है, कोई acceleration की value यहां substitute करके लिए t के लिए solve करता है, मेरे को ज़्यादा आसान लगता है कि मैं यहां पर इसको m2 से multiply कर दूँ और इसको m1 से multiply करके acceleration को remove कर दूँ और तब question को solve करूँ, अगर मैं उपर वाली equation को m2 से multiply करता हूँ, तो equation उपर वाली modify हो जाती है, m2t minus m1m2g sin theta is equals to m1m2a, और जब इसको मैं m1 से multiply कर रहा हूँ, तो यह equation बन के आ जा रही है, है m1m2g minus m1t is equals to m1m2a, और subtract कर दूँ, minus यह plus और यह भी minus यह cancel हो गया, और अब मैं दोनों को solve कर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं, m2t plus m1t minus m1m2g sin theta and minus m1m2g is equals to 0, t common ले लेता हूँ, यहां से m1 plus m2 आ जाता है, पूरी चीजों को इधर left की तरफ transfer कर देता हूँ, m1m2g common है, उसको निकाल लेता हूँ, 1 plus sin theta, therefore t is equals to m1m2g, 1 plus sin theta upon m1 plus m2 newton, तो यह tension का expression आ जाता है, Atwood machine में part 2, दोस्तों, Atwood machine यह motion of two connected bodies, free body diagram में बड़ा important part play करता है, इसको समझना आपके लिए जरूरी है, at class 11th level पे, दूसरा, इनके उपर based कही तरह के questions आगे जाके, आप solve करेंगे, numerical problem solve करेंगे, कोई भी इसको formula के तरह पे use मत करिएगा, directly जैसे अभी आपने free body diagram बनाना सीखा, और अपसी तरह से उसको solve करिएगा, दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, तो don't forget to like, subscribe and share, और कोई भी problem इसके अलावा आपको इसमें लगती है, तो please feel free to comment on to the video, नीचे comments में ज़रूर लखिएगा, और किसी तरह के questions को अगर आप चाहते हैं जानना समझना, तो please comments में अपने mention ज़रूर करिएगा, thank you.